तुलसी माता की कहानी। एक ब्राह्मण और ब्राह्मणी थे, उनके कोई संतान नहीं थी। ब्राह्मण रोजाना नदी में स्नान करने जाता और घर आकर पूजा पाठ करता। एक दिन ब्राह्मण नदी पर गया, स्नान किया और फिर जाने लगा तो पीछे से किसी ने आवाज़ दी, बाबा मैं भी आऊं? उसने पीछे मुड़कर देखा तो कोई नहीं था। फिर से वे चला और फिर से आवाज़ आई। उसने कहा, कोई दिखता नहीं है और कोई भूत प्रेत हो तो मत आना, कोई देव हो तो आना। इतने में पांच वर्ष की कन्या आई और बोली, बाबा मैं आपके घर आऊं? ब्राह्मण ने उसकी उंगली पकड़ी और उसको घर ले आया। घर आने पर उसको उसकी स्त्री बोली, यह कन्या किसकी है? वह बोली, माँ मैं तेरी हूँ। उसने ब्राह्मण से पूछा, क्या बात है? ब्राह्मण ने सारी बात कह दी। उन दोनों ने उसे बेटी कह के पुकारा। दोनों पति पत्नी खुश हुए और बोले, उसका नाम क्या रखें? ब्राह्मण बोला, इसका नाम तुलसी रख देते हैं, ये हमारे आंगन की तुलसी है। अब तुलसी खेलने कूदने लगी। माता पिता बहुत प्यार किया करते थे। वह बड़ी हुई तो शादी के योग्य हुई। माता पिता चिंता करने लगे तो तुलसी बोली, मेरी चिंता मत करना, मुझे तो स्वयं भगवान श्री कृष्ण लेने आएंगे, तुम तैयारी करो। शादी का मुहूर्त निकाला। कार्तिक सुदी एकादशी के दिन तुलसी की शालिग्राम के साथ शादी हुई तो तुलसी जाने लगी। उसके माता पिता रोने लगे, बेटी हम तुम्हें कहाँ लेने आएंगे? तुलसी ने कहा, माता पिता आप मेरी चिंता मत करना, मेरा ससुराल द्वारका धाम है, आप जब याद करोगे तो मैं आ जाऊंगी। आप घर में तुलसी लगाना, उससे मन की शांति होती है, घर की शुद्धि होती है। आंगन की तुलसी को आप सदा रखना, उसकी पूजा अर्चना करना। जय माँ तुलसी।